नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, स्टेट सर्विस की वैकेंसी आ चुकी है। जी हाँ, एमपीपीएससी स्टेट सर्विस की वैकेंसी आ चुकी है। क्या है, कितने पद हैं, कितनी एज होगी, कब है एग्जाम, सब इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। शुरू से आखिरी तक वीडियो को जरूर देखिएगा। बात करते हैं एग्जाम की, तो एग्जाम जो है दोस्तों 24 अप्रैल, जी हाँ 24 अप्रैल को आपका प्री होगा स्टेट सर्विस का। इसके साथ अगर मैं बात करूं आवेदन की, तो आवेदन आप कर सकते हैं 10 जनवरी से लेके 10 जनवरी से लेके 9 फरवरी तक। जी हाँ, 9 फरवरी लास्ट डेट है, 10 जनवरी से फॉर्म डलना शुरू हो जाएंगे। और वैकेंसी कितनी है ये हम आगे वीडियो में देखेंगे। और एज में रिलैक्सेशन क्या है सर, एज कब काउंट होगी, तो मैं आपको बता दूं एज की जो गणना होगी एक जनवरी, 1 जनवरी 2022 को काउंट की जाएगी। मतलब 1 जनवरी 2022 तक आप कितने साल के होते हैं उस आधार पर आप क्या करेंगे, अपनी एज को देखेंगे और उसी आधार पर आपकी एज काउंट की जाएगी। इसके बाद मैं आपको बता देता हूं, इसमें ऑनलाइन आवेदन रहेगा पूरा का पूरा। और आपका वैकेंसी की बात करें, अगर मैं यहाँ पर डीसी के पदों की बात करूं यहाँ पर, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर डीसी के जो पद हैं 27 है। जी हाँ, डीसी के टोटल पद यहाँ पर 27 हैं। इसके बाद में बात करूं डीएसपी के, तो डीएसपी के टोटल पद यहाँ पर 15 हैं। ऐसे ही आपका वाणिज्य कर अधिकारी के 2 पद हैं, जिला पंजीयक का 1 पद है, सहायक संचालक के 20 पद हैं, सहायक आयुक्त के 6 पद हैं, श्रम पदाधिकारी के 2 पद हैं, मुख्य नगर पालिका अधिकारी के 2 पद हैं, अतिरिक्त सहायक विकास आयुक्त के 13 पद हैं, विकास खंड अधिकारी के 14 पद हैं, ऐसे ही नायब तहसीलदार के 43 पद हैं और सहायक श्रम पदाधिकारी के 2 पद, मुख्य नगर पालिका श्रेणी सी के जो है 5 पद हैं, वाणिज्य कर निरीक्षक के 20 पद हैं, उप पंजीयक के 6 पद हैं, सहकारिता निरीक्षक के 18 पद हैं और मध्य प्रदेश अधीनस्थ लेखा सेवा के 87 पद हैं। तो टोटल पदों की संख्या यहाँ पर दो सौ तिरासी है, 283 टोटल पोस्ट आई है। जी हाँ, कितनी पोस्ट आई है कई बच्चे पूछेंगे सर, तो मैं आपको पहले बता दूं टोटल 283 पोस्ट है। कितनी पोस्ट है भाई साहब? 283 पोस्ट है। आवेदन 10 जनवरी से 9 फरवरी, एग्जाम डेट प्री की 24 अप्रैल को होगी। लिख लीजिए, कहीं नोट कर लीजिए, और कोई डाउट हो ना तो ये नंबर भी है, इस नंबर पे भी आप क्या कर सकते हो, कॉल कर सकते हो। एज की बात करते हैं दोस्तों, इसमें मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगा, इसमें एज कितनी चाहिए कितनी नहीं चाहिए, मैं पूरा आपको डिटेल बताने वाला हूं इसमें। बस वीडियो को शुरू से आखिरी तक देखिएगा, पूरा डिटेल आपको पता चल जाएगी। सिलेबस क्या है, सिलेबस मैं आपको बता देता हूं, डेट फिर से देख सकते हो आप। आवेदन चालू होंगे 10 जनवरी से।
आपका एंड होंगे 9 फरवरी को। 15 तारीख तक आप उसमें क्या कर सकते हो, कोई सुधार करना है सुधार कर सकते हो, है ना, सॉरी 11 तारीख तक सुधार कर सकते हो। 15 तारीख अप्रैल की एडमिट कार्ड आ जाएँगे और 24 अप्रैल को आपका क्या होगा, एग्जाम होगा, ठीक है। इसके साथ साथ मैं बात कर लेता हूं, इसमें वैकेंसी बढ़ सकती है घट सकती है, वो डिपेंड करता है आयोग पे, है ना। आयु में छूट कितनी है वो भी मैं आपको बता देता हूं पूरा का पूरा इस वीडियो में। और इसके सेंटर आप देख सकते हैं प्री के तो बावन शहर है आपकी जहां पर आप एग्जाम दे सकते हैं, पूरी की पूरी लिस्ट है, स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, ठीक है, प्री के। इसके अलावा आपका और भी इसमें चीजें हैं जो मैं आपको बता देता हूं कि आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए। तो आप किसी भी विश्वविद्यालय से आपका क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए, बात खत्म, ठीक है। आपको स्नातक की उपाधि होनी चाहिए और उससे रिलेटेड होनी चाहिए, बस इतना है। आप पीएससी का क्या कर सकते हैं, फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें एज की, तो एज जो है बिना वर्दीधारी यानी गैर वर्दीधारी जो पोस्ट है उसमें आपकी है 21 से 40 वर्ष, जिसमें वर्दी की जरूरत नहीं है उसमें 21 से 40 वर्ष है, जिसमें वर्दी चाहिए उसमें है 21 से 33 वर्ष, 21 से 33 वर्ष है उसमें। और बात करते हैं आयु की गणना, तो 1 जनवरी को आपकी एज कितनी हो रही है उस आधार पर काउंट किया जाएगा। जी हाँ, 1 जनवरी को 2022 वाला, ठीक है, 21 वाला नहीं, कई बच्चे बोलेंगे सर 21 का नहीं, 2022 पे काउंट किया जाएगा, ठीक है। बात करते हैं इसी प्रकार जो आपका वर्दीधारी पोस्ट है उसमें आपकी ऊंचाई दे रखी है पुरुषों के लिए मिनिमम एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए होनी चाहिए 155, पुरुषों का सीना फुला के 89, बिना फुलाए 84, सीने की जरूरत नहीं है महिलाओं को, ठीक है। हाइट याद रखिएगा 155 से कम नहीं होनी चाहिए वर्दीधारी पोस्ट के लिए आपकी। इसी प्रकार आयु में छूट आपको मैं बता देता हूं, छूट क्या क्या है वो आपको और क्लियर हो जाएगा, जो इसमें छूट का दे रखा है 5 साल का, है ना, पूरा मैं आपको क्लियर कर देता हूं, देख सकते हैं आप। 5 साल की मैक्सिमम छूट दी गई है यहाँ पर, है ना। चाहे आप पढ़ लीजिए अनुसूचित जाति से हो, अनुसूचित जनजाति से हो, पिछड़ा वर्ग हो, शासकीय कर्मचारी हो, निगम कर्मचारी हो, मंडल कर्मचारी हो, स्वशासी संस्था के कर्मचारी हो, कोई भी हो, मैक्सिमम कितनी 5 साल की यहाँ पर आपको छूट दी गई है। इसके साथ साथ वर्दीधारी पदों में आपकी जाहिर सी बात है 33 मैक्सिमम है तो 5 साल की छूट मैक्सिमम 38 होगा, और यहाँ पर मैक्सिमम कितना होगा, 45 होगा। 45 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए गैर वर्दीधारी में, और वर्दीधारी में मैक्सिमम कितना होना चाहिए, आपकी एज 38 होनी चाहिए, 38 होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा भूतपूर्व सैनिक के लिए वहां पे विक्रम अवार्डी हो उसके लिए भी यहाँ पर छूट दी गई है, ठीक है। इसके अलावा ऑनलाइन आवेदन करना है कैसे, M P online dot Government dot in पे जाके साइबर कैफे से या फिर खुद भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं जाने वाली। ऑनलाइन भुगतान है। फीस कितनी है सर वो भी मैं बता देता हूँ। फीस जो है आपकी यहाँ पर ढाई सौ और पांच सौ रुपए होगी। जी हाँ, ढाई सौ रुपए कैटेगरी वालों के लिए, जो अन्य कैटेगरी के हैं या मध्य प्रदेश से बाहर के हैं उनके लिए पांच सौ रुपए की फीस रहेगी। चालीस रुपए जो आपका पोर्टल का चार्ज है वो यहाँ पर लगने वाला है। अगर कोई त्रुटि आती है तो उसमें पचास रुपए एक्स्ट्रा लगेंगे, आप उसको करेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आपका आवेदन ऑनलाइन होगा, आपका जो पेपर है चौबीस चार को होगा, ठीक है, याद रखिएगा चौबीस चार चौबीस अप्रैल को पेपर होने वाला है आपका। इसके साथ साथ सिलेबस की बात कर लेते हैं। सिलेबस में इसमें अगर मेंशन है क्या क्या है, नहीं है तो मैंने आपको सिलेबस का ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, तो वो भी आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। बाकी तो इसमें कुछ ऐसा खास है नहीं जो आपको देखने को लगेगा, ठीक है। चलिए, तो इसमें बस इतना ही है। दो पेपर होंगे, पेपर पैटर्न सेम है एज इट इज जो पुराना होता है आपका, और कुछ भी यहाँ पर नहीं है। सिलेबस जो है उसके लिए मैं वीडियो अलग से लेके आऊंगा, हर चीज आपको देखने को मिलेगी। हमारे कोर्सेज चल रहे हैं दोस्तों, डिफरेंट टाइप के कोर्सेज चल रहे हैं, पीएससी के, प्री के, मेंस के, आपका स्टेट सर्विस के, फॉरेस्ट सर्विस के, डीएसपी रेडियो के, सीसेट का अगर आपको करना है वो भी कोर्स चल रहा है। कैसे लेंगे सर कोर्स ज्वाइन, नीचे लिंक दिया है, वहां से आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो इतना बड़े अक्षरों में बढ़िया नंबर लिखा है nine eight zero six double eight three six double eight, इस पे आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, कोई भी डाउट हो तो कॉल कर सकते हैं और अपने कोर्स को क्या कर सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। या कोई भी डाउट आ रहा है तो आप मुझे इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं कि फॉर्म सर कैसे भरना है, फोटो कितनी होनी चाहिए। कोई भी डाउट हो तो आप इस नंबर पे जरूर कॉल कर लीजिएगा, बेझिझक, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपका कॉल अटेंड जरूर करूंगा और आपकी रिप्लाई जरूर करूंगा। चलिए तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। साथ में आपको बता दूं हमारा ऐप का जो लिंक है आपको दोस्तों क्या नाम है, allexamplace. जी हाँ, allexamplace हमारा ऐप है, ये आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक, या गूगल प्ले स्टोर पे या फिर आईफोन प्ले स्टोर पे आप जाएंगे वहां पर भी आपको मिल जाएगा। तो आप allexamplace सर्च करेंगे, आपको वहां पर हमारा ऐप मिल जाएगा, वहां पर डिफरेंट कोर्सेस मिल जाएंगे जो आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज काफी है यहाँ पर हमारी बेहतरीन test series, 25 plus Hindi English test series है भैया। टोटल देखें तो 50 टेस्ट सीरीज है आपके लिए, हिंदी की अलग इंग्लिश की अलग, बिल्कुल शानदार टेस्ट सीरीज बनाई गई है। तो आप वो भी देखना चाहें तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी प्री की प्रिपरेशन में जान जान लगा सकते हैं। चलिए तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों से ताकि और भी लोग देख पाएं। मिलते हैं जल्दी, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।